Hello दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel career update by engineer में। और एक नए जॉब अपडेट के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं जो कि निकल के आ रहा है सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड की तरफ से, यानी कि CCL की तरफ से। और ये अप्रेंटिस का जॉब अपडेट है, तो जो लोग अप्रेंटिस करने के इच्छुक हैं वही इस वीडियो को आगे तक देख सकते हैं। अब देखिए, हम लोग बात करते हैं कि किस किस ट्रेड में वैकेंसी निकल के आ रहा है। तो लगभग सभी ट्रेड में, मैक्सिमम ट्रेड में, काफ़ी ज़्यादा ट्रेड में वैकेंसी निकल के आ रहा है। ठीक है, तो आपको सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है और वहाँ पर एम्प्लॉयमेंट सेक्शन में आ जाना है। और यहाँ पर आपको एक एडवर्टाइजमेंट दिखेगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं CCL updates में। यहाँ पर आपको दिखेगा कि advertisement of 1 year apprenticeship at CCL to be engaged in financial year 2021-22। ठीक है, तो आप यहाँ से इस एडवर्टाइजमेंट को डाउनलोड कर सकते हैं और अच्छे से रीड कर सकते हैं। तो आइए जो इस एडवर्टाइजमेंट के जो की पॉइंट्स हैं उसको मैं आपसे डिस्कस कर देता हूँ। देखिए, ये है ऑफिशियल नोटिफिकेशन और 20/11/2021 को नोटिफिकेशन यहाँ पर आया हुआ है। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड। अब यहाँ पे हम लोग जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उसको यहाँ पे पढ़ लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं अप्रेंटिसशिप एक्ट एवं NAPS। पहली बात मैं आपको ये क्लियर कर दूं कि कोई आपको ऑनलाइन आवेदन नहीं करना है। आपको अप्रेंटिसशिप पोर्टल बहुत से लोगों ने रजिस्टर कर रखा होगा, जिन लोगों ने रजिस्टर नहीं किया भैया यूट्यूब पे वीडियो देख कर रजिस्टर कर लेना कि कैसे आपको apprenticeshipindia.org पर रजिस्टर करना है। उसी के थ्रू आप क्या कर पाएंगे, इसमें आवेदन कर पाएंगे। सेंट्रल कोल फील्ड लिमिटेड रांची झांसी के विभिन्न क्षेत्रों में, रांची झारखंड के विभिन्न क्षेत्रों में ITI निम्न संवर्ग अभ्यर्थियों को अपनी विभिन्न इकाइयों एक वर्ष प्रशिक्षण हेतु। अब देखिए जो महत्वपूर्ण चीज़ है उसको हम लोग देखते हैं। थोड़ा सा यहाँ पे छोटा छोटा लिखा है तो आप इन चीज़ों को समझ लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रीशियन का टोटल सीट 190 है और यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन है आपसे बहुत अच्छी ठीक ठाक मांगी गई है। 10th qualification और ITI electrician में होना चाहिए। अच्छी मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे NCVT और SCVT दोनों को यहाँ पे अलाउ किया है, क्योंकि बहुत से ऐसे जो PSUs होते हैं जहाँ पर क्या बोलता है सिर्फ NCVT, तो यहाँ से जो SCVT से भी किए हुए छात्र हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं। और दूसरी अच्छी चीज़ ये है कि यहाँ पे जो एज लिमिट है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है, मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम 30 साल तक जो जनरल कैटेगरी के छात्र हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। तो बहुत से लोग जिन्होंने अपने ग्रेजुएशन के बाद ITI किया है और वो अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं, देर में ITI किया है, तो वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ 30 साल के ऊपर जो SC ST छात्रों को 5 साल का रिलैक्सेशन और OBC छात्रों को 3 साल का रिलैक्सेशन यहाँ पे मिलेगा। ठीक है, तो ये भी एक अच्छी बात है, यानी कि 18 से 35 साल तक आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, बाकी कैटेगरी आप अपना देख लीजिएगा। अब यहाँ पे बात करते हैं अदर ट्रेड की। फिटर का देखिए 150 है, mechanic repair and motor of vehicle का 50 सीट है। आप यहाँ पे देखते चलिएगा कि 10th plus ITI mechanic repair and mechanic of heavy और लाइट व्हीकल मैकेनिक। ठीक है, trade in automobile sector of design trade. तो यहाँ पे आप अपना ट्रेड देखते चलिए। कोपा का 20 सीट है, सैंपल है यहाँ पे 10th पास और उसके बाद ITI होना चाहिए कोपा से। मशीनिस्ट का 10 है, टर्नर का 10 सीट है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक का 10 है, प्लम्बर का 7 है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, फोटोग्राफर का 3 है, फ्लोरिस्ट एंड लैंडस्केपर का 5 है, बुक बाइंडर का 2 है, कारपेंटर का 2 है, डेंटल लेबोरेटरी टेक्नीशियन का 2 है, फूड प्रोडक्शन का 1 है, फर्नीचर एंड कैबिनेट मेकर का 2 है। ठीक है, आप अपना इधर अपना देखते चलिए क्वालिफिकेशन, और आप डिटेल में इसको वेबसाइट से डाउनलोड करके भी पढ़ सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, या आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। ठीक है, गार्डनर यानी कि माली का 10 है यहाँ पर, हॉर्टिकल्चर असिस्टेंट का 5 है, ओल्ड एज केयर टेकर का 2 है। ठीक है, इसी तरीके से देखें पेंटर जनरल का 2 है, रिसेप्शनिस्ट का 2 है, स्टीवर्ड का 6 है, टेलर का 2 है। आप इधर अपना क्वालिफिकेशन देखते चलिएगा। अप फोर स्टालर का 1 है, सेक्रेटरियल असिस्टेंट का 5 है। और यहाँ पे आप देख लीजिएगा इंग्लिश का मांगा गया है, सेक्रेटरियल असिस्टेंट इंग्लिश का मांगा गया है, तो स्टेनो इंग्लिश वाले जो छात्र हैं वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। सिरडार का 10 है और अकाउंटेंट या अकाउंटेंट एग्जीक्यूटिव का यहाँ पे 30 है। यहाँ पे देखिए PMKY यानी कि PM प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना से जिन लोगों ने सर्टिफिकेट प्राप्त किया है बैंकिंग या फाइनेंशियल सर्विस में, वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से टोटल नंबर ऑफ पोस्ट 539 है। अब बात करते हैं आवेदन की अंतिम तिथि, तो 5 दिसंबर से पहले आपको आवेदन करना है। स्टाइपेंड की बात करें तो आपको 7,000 रुपये यहाँ पर स्टाइपेंड मिल जाएगा। अब अनिवार्य योग्यता की बात करते हैं तो आपकी जो एज है 18 से 30 साल होनी चाहिए और 35 साल SC ST वालों के लिए और 33 साल OBC के लिए। ठीक है, अभ्यर्थियों ने कम से कम 10वीं कक्षा उत्तीर्ण की हो और संबंधित ट्रेड से क्या हो उनका ITI उत्तीर्ण होना चाहिए। ठीक है, अब देखिए चयन में निम्न लोगों को प्राथमिकता दी जाएगी, तो इसको भी आप पढ़ लीजिएगा। यानी कि यदि आवेदक परियोजना प्रभावित परिवार प्रोजेक्ट अफेक्टेड पीपल का सदस्य है, यानी कि मान लीजिए CCL का कोई प्रोजेक्ट बन रहा है और उसके कारण आपका जीवन प्रभावित हुआ है तो आपको प्राथमिकता दी जाएगी। ठीक है, आवेदक एम्प्लॉय वार्ड से, यानी कि कोई एम्प्लॉय का कोई लड़का है, कोई रिश्तेदार है तो उसको वरीयता दी जाएगी। और जो झारखंड के ITI से उत्तीर्ण है उनको भी वरीयता दी जाएगी। यहाँ पे वरीयता की बात की गई है, ऐसा नहीं है कि आप ऑल इंडिया से अप्लाई नहीं कर सकते हैं, आपका सिलेक्शन नहीं होगा, लेकिन अगर झारखंड के रहेंगे या झारखंड से ITI के छात्र रहेंगे तो उनको वरीयता दी जाएगी। ठीक है, और इसका कोई फीस भी नहीं है, सिंपल आप अप्रेंटिसशिप पोर्टल से अप्लाई कर सकते हैं। तो भाई जिन लोगों को करना है अप्लाई कर दीजिएगा, भले बाद में नहीं करना होगा तो मत करिएगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन का सीधा सीधा प्रक्रिया है कि आप अगर आप अप्रेंटिसशिप पोर्टल पर आपने रजिस्ट्रेशन किया है तो आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हो, नहीं किया तो इस apprenticeshipindia.org पर जाएँ, रजिस्टर करें। ऑनलाइन पंजीकरण के बाद अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटी, जिन लोगों ने रजिस्टर कर लिया है वो सीधा सीधा अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटी पर क्लिक करेंगे। ठीक है, देखिए यहाँ पर क्या करना है आपको, आप अप्रेंटिस अपॉर्चुनिटी टैब पर जाना है और अपनी संबंधित ट्रेड में प्रशिक्षण हेतु अप्रेंटिसशिप पोर्टल पर दिनांक 5/12/2021 से पहले सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड के विभिन्न क्षेत्रों जैसे CCL, ये जो यहाँ पे जिसके विभिन्न क्षेत्र हैं उसको दिया गया है। उपरोक्त इस्टेब्लिशमेंट में से किसी एक या अधिक इस्टेब्लिशमेंट को सेलेक्ट करें तथा उपरोक्त ट्रेड में अप्लाई करें। ठीक है, तो मैं कोशिश करूंगा कि एक्स्ट्रा इसका जो है नेक्स्ट वीडियो कैसे आपको अप्लाई करना है उसका वीडियो बना दिया जाए, एक दो दिन में आपको मिल जाएगा। तब तक अपना जो अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो आप अपना रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा और अपने रजिस्ट्रेशन को 100% क्या कर लीजिएगा, कंप्लीट कर लीजिएगा। ठीक है, ठीक ठाक वैकेंसी है। अगर आप अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं तो तभी अप्लाई करें, मेरा काम है अपडेट देना। और अगर आप अप्रेंटिसशिप करने के इच्छुक हैं, झारखंड के आसपास के छात्र हैं, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, बाकी आप नियम एवं शर्तें ये सभी चीज़ें आप डाउनलोड करके इस नोटिफिकेशन को पढ़ सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको अपडेट पसंद आई होगी। ऐसे ही जॉब से रिलेटेड अपडेट आपको इस चैनल पर मिलते रहते हैं। तो चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही वीडियोज आपको मिलती रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।